केजिवाल रविवार को 11 बजे पूछताच के ले जाएंगे इस तरह की जानकारी आ रही है कि जो वक्त दिया गया है उसके लिए अर्विन केजिवाल पूछताच के ले जाएंगे चोटा-चोटा कमेंट तमाम एमानों से ले लेते हैं रुप जाएंगे बादी साब क्या है अब जब भी सीविए एडी कुछ काम करेगी तो अभी हिंदनबर्ग की रिपोर्ट आई अभी सब कुछ हुआ हिंदनबर्ग की रिपोर्ट का आपने जिगर कर दिया तो वहीं ससे सुरू कर देते हैं इसबसे जो मुख मुद्दा है आज देश में जो ब्रस्टा चार का सबकी नजर में जो अंतरश्टी शितर पर चर्चित है हिंके बारे में एक महीन का चलि मांग की जारी पूछा था इसका जवाब यहां पर तमाम जितने भी लोग मौजूद है आप में से कितने लोगों को लगता है कि एजनसी का दुरुपयोग हो रहा है देश में हाथ उठाइए इस तरफ से किसी गिने एक लड़का एक लड़का इधर से खड़े हो जाई है से फाथ से नहीं होगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा लड़के इस पूरी भीड में से कह रहे हैं कि दुरुपयोग हो रहा है कैसे जनता को कंविंस कीजिएगा बारा कम होते हैं नहीं आपको जादा लगर सो में से बारे मान रहे हैं को बारे की बात नहीं सुनी करने जी है का चल रही है भाजपाई की पूरे बिपक्ष कि सफाइय कर दें के संसद में मुक्त संसद बनाएं पर अवरा बना ना चाहते हैं यह सब चीज किसी कीमत पर जनता इन पर भरोसा नहीं करेगी और यही जांच एजंसिया इंके गार्प प्रिट्विंजे भाई आप से एक सवाल है वह जो यह घोटाला हुआ है जमीन दो नौकरी लो यह जेडी उने मांग करी तो वह सही है यह गलत है बर यह बताईए ज़ता है पर जाइए आप दोनों से कमेंट लूए आप से स्वारम और गॉरब जी नाम भी आप दोनों का माच कर रहा है राइम कर रहा है रागी जी देखें सच्चाई तो यह है कि सराब का गोटाला जो है उसकी सुई कहीं न कहीं अर्विंद केजरिवाल तक जाती है पंजाब के लोग आ करके बताते हैं उन्हीं के लोग जो है वो चासित का हिस्सा भी बना हुआ है सब भी ने यह का गिवाई पंजाब में आपने इतना पैसा बहाया एडविटीजमेंट पे वो सराब माफियाओं के थू आपने बहाया है यह सब सारे आरोप हैं अरविंद केजरिवाल तो इमांदारी का हमें साथ अपना सर्टिफिकेट को दी देखते थे सीला दिक्षित को उन्होंने कहा कि वो तो बहुत करप्ट है और उन्हीं के कॉंग्रेस के साथ सरकार बना लिए उनको कभी भी दुबारा उटको उनको उस घोटाले के बारे में जिकर ही नहीं करते जितने बैमान थे उनसारों के साथ अरविंद केजरिवाल ने समझोता किया वो इस देश की राजनीती में एक नई राजनीती सुरू करने आये थे लेकिन वो उसी नाली के हिस्से बन गए जिसे वो साफ सफाई करने की बात कहते थे वो कहते थे हम यहां दिल्ली में जो है हम कई कई कॉलेजेश को ले पिछले दस साल में एक भी अरविंद केजरिवाल ने एक कॉलेज नहीं खुड़ा एक भी कॉलेज नहीं बारा है चलिए यह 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 बहुत अलग से कर लेंगे एक बार सौरभ जी और गॉरव जी को मेरे साथ दिखा दीज सौरभ जी जो जानकारी आ रही है इसमें आरोप स्पष्ट है और चार्जशीट जो एडी की तरफ से दायर की गई है उसमें जो आरोप लगा है यह खबर आई है वो मैं बाशब्द आपको पढ़के सुना रही हूं केजिवाल हड़ वर्ड विच समीर महेंद्रू जो आरो आपनी पार्टी के कम्यूनिकेशन इंचार्ज विजयन नायर को और सारा डील जो इसलिकर पॉलिसी में है आप इन्हीं के साथ कीजिए बहुत स्पेसिफिक आरोप है फेस्टाइम कॉल की डीटेल्स है जिसकी बिना पर उन्हें इस पूछताच के लिए समन किया गया है तो सारा का सारा जो इनकी बाते हैं वो किसी ना किसी के बयान के उपर आधार और लगबक जितने भी लोगों के बयान है उन सबने कोट में अरजी दी है कि किसी को मार मार के उसके कान के दोनों परदे फार दी किसी को कहा कि तुमारी बेटी कॉलेज जाती है जाना है नहीं जान किसी के गरीब और बुड़े माबाप को धंका के उनसे बयान दिये किसी की पिटाई करके बयान दिलवाए ये सारे के सारे बयान अंज़रा जी ये नहीं टिकने वाली ये सिर्फ कहान ठीक है चलिए दो लाइन में से दो लाइन में दे रहा हूँ सबसे पहले जो आपने बताया विजे नायर आमाद्वी पार्टी का ही जो है लीडर था न और अर्विंद केजरिवाल ने क्या बोला था वो आपने नहीं बताया उसने कहा मेरा ये है बच्चा दिल का है बड़ा सच्चा तुमको नहीं देगा गच्चा इसी सारी शराब दिती तैकर वालो और दूसरी बात कौन सा ऐसा जो है पीए होगा मुख्यमंत्री का जो चार हैंडसेट बदलता है केलाश गयलोध मंत्री है तीन हैंडसेट बदल डाले हैंडसेट और चार सिमकाट बदल लाले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद तालियों के साथ आप सभी का बहुत धन्यवाद